कौन से holi songs में रंग चुका था 80s का दौर? कौन से गाने हैं holi party के लिए बेस्ट? हमारा इंडिया त्योहारों का घर है और इस घर में हर त्योहार बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है। इन त्योहारों ने इंडिया की ब्यूटी बढ़ाई है और जब ये तरह-तरह के रंगों के साथ घुल मिल जाता है तब इंडिया और भी ब्यूटीफुल लगता है। जी हाँ, holi की बात कर रहे हैं हम। क्या कोई साल holi के बिना पूरा हो सकता है? holi मतलब रंग, holi मतलब जश्न, holi मतलब मस्ती। इसीलिए तो शोले की बस्ती भी कहती है, holi के दिन दिल खिल जाते हैं, रंगों में रंग मिल जाते हैं। जिस तरह लोग शोले को नहीं भूल पाएंगे, उसी तरह उसके सुपरहिट गाने को भी नहीं भूल पाएंगे, क्योंकि हर holi इन गानों के बिना अधूरी सी है। ये गाना सुनकर तो शोले का ठाकुर भी हाथ उठाकर नाचने लगा था। वैसे हम मजाक कर रहे हैं, ठाकुर के हाथ ही कहाँ थे जब वो नाच सकते थे। holi सिर्फ रंगों से पूरी नहीं होती, उसका मजा है ढोल नगाड़े बजाने में, जिनकी आवाज़ सुनकर लोग झूमने लगते हैं, एक दूसरे को रंग लगाने के लिए भाग दौड़ करते हैं। अगर कोई रंग लगाने के लिए तैयार ना हो तब तो वही सबका टारगेट रहता है। कोई घर में छुपा बैठा है रंगों से डरकर, तो उन्हें बाहर निकालने की जिम्मेदारी भी लेनी पड़ती है। यही तो असली मजा है holi खेलने का। कुछ लोग कहते हैं हमें एलर्जी है, कुछ लोग कहते हैं हमें डर लगता है, कुछ लोग परेशान होते हैं कि कहीं उनकी स्किन खराब ना हो जाए। अरे भाई, holi मतलब रंग और उन रंगों में घुल मिल जाना चाहिए, वरना क्या मजा सूखी सूखी holi खेलने में। जब तक आपका चेहरा किसी को पहचानने में न आए तब तक आपकी holi पूरी नहीं होती। सिर्फ एक टीका लगाने से क्या होता है? holi है भाई, जमकर खेलो। साल में एक दिन ऐसा होता है जब भांग पीने का ऑफिशियल लाइसेंस मिलता है। वैसे कितनी पीनी चाहिए इसकी भी एक लिमिट होती है। इन सब में बॉलीवुड फिल्में भी कहीं पीछे नहीं रहती। अब देखिए, holi में पहला गाना तो यही बजता है, रंग बरसे भीगे चुनर वाली रंग बरसे। जी हाँ, ये 1981 में रिलीज हुई फिल्म सिलसिला का गाना है। अमिताभ बच्चन के यह कहने के बाद ही holi का त्योहार शुरू होता है। जब अमिताभ जैसे लंबे आदमी को रंग लगाना मुश्किल मुश्किल होने के बाद अगर वही खुशी खुशी रंगों में पानी में उछल उछल कर holi खेले और गाए holi खेले रघुबीरा, तो देखा ना फिल्म Baghban में कैसे हमें मालिनी को रंग लगाते हुए अमिताभ जी नाच रहे हैं इस गाने पर।
अगर वह उस उम्र में त्योहार को एंजॉय कर रहे हैं तो कुछ लोगों को उनसे सीखना चाहिए। holi ऐसे घर में बैठकर थोड़ी ना देखते हैं, वो तो सबके साथ मनाते हैं। वैसे ढोल से याद आया, आपने शाहरुख खान की वह सुपरहिट फिल्म देखी है मोहब्बतें, जिसमें शाहरुख खान अपने गले में ढोल पहनकर कह रहे हैं सोनी सोनी अखियों वाली, जिसमें माथे पर तिलक लगाकर शाहरुख कुड़ियों की तारीफ कर रहे हैं और उन्हें प्यार के रंग में रंगने की रिक्वेस्ट कर रहे हैं। चारों तरफ रंग ही रंग उड़ रहे हैं और उसके बीच दोनों तरफ से लड़के लड़कियां झूम रहे हैं। कुछ लोग कहते हैं holi पर फ्लर्टबाजी, अब क्या करें। अगर आपके सूखे रंगों की holi पसंद नहीं है तो पानी की holi खेलिए। अरे हमारा मतलब है पानी में रंग मिलाकर पिचकारी में भरकर दौड़िए किसी के पीछे और इस कदर उसका पीछा करे कि वह थक जाए और रंग लगाने के लिए तैयार हो जाए। और अगर तब भी ना हो माने तो सीधा पिचकारी से रंग की बरसात कीजिए और कहिए बलम पिचकारी जब तूने मुझे मारी तो सीधी सादी छोरी शराबी हो गई। और लगाइए रणबीर और दीपिका जैसे जोरदार ठुमके। आज के युथ को ये जवानी है ये दीवानी का ये गाना काफी पसंद है, जिसके शुरू होते ही उनके पैर नाचने लगते हैं। और इसमें तो आपको भांग भी नहीं पीनी पड़ेगी, क्योंकि बिना भांग का नशा चढ़ जाता है ऐसे गाने सुनकर। वैसे नशा तो ऋतिक और टाइगर की वॉर देखकर भी चढ़ जाता है। जय जय शिव शंकर गाना सुनने के बाद यंगस्टर्स holi के साथ साथ ऋतिक और टाइगर के काफी मुश्किल स्टेप्स करने को भी कोशिश करते हैं। holi में कौन देखता है डांस, बस एंजॉय करना होता है ये त्योहार। पर ये गाना सुनने के बाद लोगों के दिल की धड़कन बढ़ जाती है और फिर वह अपने कमर पर दुपट्टा बांधकर इन दोनों सितारों को फॉलो करना शुरू कर देते हैं। वैसे इस गाने पर 1974 में राजेश खन्ना भी बढ़िया डांस कर चुके हैं और उनका साथ दे रही थी मुमताज। दोनों ने भी भोलेनाथ का नाम लेकर holi शुरू की, जो नॉन स्टॉप 5 मिनट तक चलती रही। हमारा मतलब है कि ये गाना 5 मिनट का था। पर्दे पर राजेश खन्ना और मुमताज झूम रहे थे और उसके पीछे किशोर कुमार और लता मंगेशकर अपने आवाज का जादू चला रहे थे। इतना ही क्यों, फिल्म कटी पतंग का उनका और एक मशहूर गाना खेलेंगे हम holi खेलेंगे हम holi भी उतना ही जबरदस्त था। किशोर कुमार का हटके स्टाइल तो आपको पता ही है, गाना कितना भी बेरंग क्यों ना हो उनकी आवाज से रंग में डूब ही जाता है। अब दोनों गानों की कंपैरिजन मत कीजिए।
बुरा लग जाएगा। पर अगर किसी को बुरा लगता है तब भी क्या कहते हैं, बुरा न मानो holi है। कितना मजा आता अगर ये हम हर रोज कहते हैं तो। और अभी तक गानों की लिस्ट खत्म नहीं हुई है। बॉलीवुड में ऐसी बहुत सारी फिल्में हैं जिन्होंने अलग-अलग रंग दिखाकर ऑडियंस को एंटरटेन किया है। अगर जोड़ी की बात करनी हो तो बॉलीवुड में वरुण धवन और आलिया भट्ट की जोड़ी काफी कमाल कर चुकी है। इन दोनों ने एक साथ ही करियर की शुरुआत की थी। इन दोनों का बद्री की दुल्हनिया गाना काफी पॉपुलर हो चुका था। उसका नाम भले ही बद्री की दुल्हनिया हो, पर गाना देखने के बाद आपको पता चलेगा कि उसमें भी holi का जश्न दिखाया गया है। आलिया और वरुण एक साथ जमकर केमिस्ट्री दिखाते हुए एक दूसरे पर रंग फेंक रहे हैं। वैसे जैकलीन फर्नांडिस भी कम नहीं है इन दोनों से। उनका 2020 में रिलीज हुआ एल्बम देखा आपने, मेरे अंगने में तुम्हारा क्या काम है? नहीं, ये अमिताभ बच्चन जी का गाना था, पर उसे एक नए अंदाज में पेश किया है जैकलीन और उनके साथ साथ बिग बॉस के असीम रियाज ने। वीडियो में holi का सीक्वेंस दिखाया गया है। अगर आप भी अपनी holi पार्टी में जैकलीन जैसे स्टेप्स करना चाहते हैं तो ये गाना आपके लिए बिल्कुल परफेक्ट है। इला अरुण जैसी दमदार सिंगर का होलियों में उड़े रे गुलाल गाना भी काफी बिल्कुल परफेक्ट है। ये भले एक म्यूजिक एल्बम हो, पर holi पर ये गाना ना बजे ऐसा हो ही नहीं सकता। अगर आपको holi के त्योहार पर अच्छा परफॉर्मेंस देना हो तो ये गाना बिल्कुल सही रहेगा, जिसमें शानदार गेटअप के साथ आप holi के दिन को यादगार बना सकते हैं। फिल्म में ऐसे गाने शूट किए जाते हैं क्योंकि वैसी कहानी की डिमांड होती है। उन्हें बार-बार में टचअप करके एक्ट करना पड़ता है, पर हमें तो ऐसा करना ही नहीं होता। हम जितना मर्जी चाहे, जैसा भी चाहे डांस कर सकते हैं, कितनी बार भी रंग लगा सकते हैं। और holi का असली मजा तो इसी में ही है कि आप सब कुछ भूल कर सिर्फ रंग में रंग जाओ। इसलिए तो सफेद कपड़े पहनकर लोग निकलते हैं, ये जानते हुए भी कि उन पर कोई ना कोई रंग तो जरूर उड़ाएगा। वैसे आप सोच रहे होंगे कि यह फिल्म जब रिलीज हुई थी तब तो कोई कोरोना नहीं था, फिर अब कैसे मिलजुल कर holi मनाएं? कोरोना वायरस है तो खबरदारी तो लेनी पड़ेगी, पर इसका मतलब ये तो नहीं कि हम त्योहार को मनाना ही छोड़ दें। कम लोगों के साथ खेलिए, अपने घर में खेलिए, पर holi जरूर मनाइए, क्योंकि त्योहार मनाने के लिए होते हैं, लोगों के साथ खुशी बांटने के लिए होते हैं, और सबसे इम्पोर्टेंट बात, खुद इंजॉय करने के लिए होते हैं। So play Holi, stay safe. अगर आपको हमारा आज का वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।